Meet me introduction myself, ठीक है। तो hello parents, kaise hain aap sab? I hop aap log theek honge. तो आज का अपना टॉपिक है मीट मी, मतलब कि अपने बारे में बताना, जिसको हम myself introduction भी बोलते हैं एक तरीके से, ठीक है। तो ये टॉपिक जो है हमारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है बच्चों के लिए, क्योंकि जब बच्चे स्कूलिंग करने लगते हैं, जब वो स्कूल जाते हैं, तो उनका पहला जो टॉपिक होता है वो यही होता है कि वो अपने बारे में थोड़ा बहुत, जब वो एडमिशन लेने जाते हैं तो जब वहाँ पे उनसे जो है पूछा जाता है तो यही पूछा जाता है व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वो बच्चा अपना कैसे introduction दे वहाँ पे, तो वो सारी चीज़ें आप चाहें तो अपने बच्चे को स्कूलिंग से पहले भी सिखा सकती हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि जब वो स्कूल स्टार्ट करे तभी वो ये introduction देना सीखे या फिर myself सीखे, है ना। ये आप घर में भी दो चार लाइन एक्टिविटी करते करते भी आप सिखा सकती हैं बच्चों को, ठीक है। तो देखिए, देख लेते हैं हम कि आ, कैसे कितनी लाइंस हैं हमारी। ये हमारी टेन लाइंस हैं, ठीक है। इनकी प्रैक्टिस बच्चों को आप अगर रेगुलर ऐसे उनको एक्टिविटी कराते कराते या फिर कुछ खेल खेल में भी अगर आप बताएंगी, रोज़ लर्न कराएंगी दो चार लाइंस, तो वैसे भी बच्चों को लर्न हो जाती हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं। तो पहला आ, पहली लाइंस तो हमारी यही है कि माय नेम इज़, ठीक है। आप बच्चे को ये बोलना सिखाइए कि जो भी उसका नाम है वो अपना नाम कैसे बताए, तो माय नेम इज़, जो भी उसका नाम है वो वहाँ पे राइट करवाइए, ठीक है। फिर उसके बाद आई एम आ, तो आई एम अ गर्ल है वो या फिर बॉय है, जो भी हो, गर्ल हो तो गर्ल यहाँ पे राइट करवाइए, बॉय है तो बॉय बुलवाइए, ठीक है। पहले आप राइट करवा लीजिए कॉपी में, उसके बाद आप उसको बोलना सिखाई सिखलाइए। फिर उसके बाद है आई स्टडी इन, ठीक है। जो जब वो पढ़ने जा रहा है, जिस क्लास में भी वो है, तो वो किस क्लास में है, ठीक है, वो उसकी क्लास यहाँ पे लिखवाइए, ठीक है। I study in class first या फिर क्लास सेकेंड या फिर यू के जी क्लास, तो वो यहाँ पे करवाइए। फिर माई फादर नेम इज़, उसके पापा का क्या नाम है आप वो यहाँ पे लिखवाइए, ठीक है। उसके पापा का जो भी नाम हो वो यहाँ पे लिखवाइए। फिर उसके बाद my father is A N, ठीक है, उसके पापा क्या कर रहे हैं, है ना, कौन सा वर्क कर रहे हैं, वो या तो फार्मर हैं या फिर जो है वो सर्विस मैन है या फिर बिजनेस मैन है या फिर गवर्नमेंट टीचर हैं या फिर गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, वो जो भी हैं, तो वो यहाँ पे आप राइट करवाएंगे कि वो क्या वर्क कर रहे हैं। फिर उसके बाद माई मदर नेम इज़, आपकी मम्मा मतलब अपनी आ, आ, उसकी मम्मा का क्या नाम है, ठीक है, जो आ, आपका बच्चा है उनकी मम्मा का क्या नाम है वो यहाँ पे आप राइट करवाएंगे, ठीक है। फिर मम्मा क्या कर रही हैं, उनकी मम्मा क्या है, हाउस वाइफ हैं या फिर वर्कर हैं, तो जो भी हो वो यहाँ पे आप राइट करवाएंगे, ठीक है। My mother name is is A N, जो भी आपकी मम्मा वर्क कर रही हैं वो यहाँ पे आप राइट करेंगे। फिर उसके बाद आई हैव अ, अब उसके कितने भाई बहन हैं, बच्चे जो आपका है उसके कितने भाई बहन हैं, तो वो जो है यहाँ पे जैसे I have one brother and two sister या फिर two brother and one sister या फिर one brother and one sister, तो वो यहाँ पे आप राइट करवाएंगे। उसके बाद I live in, वो कहाँ रहता है, कहाँ पे वो रहता है, कहाँ पे आप रहते हो, तो वहाँ का एड्रेस यहाँ पे फिल करवाओगे। उसके बाद माई हॉबीज़ आर, अब जो बच्चा होता है उसको क्या पसंद है, जैसे बहुत सारे बच्चों को खेल प्लेइंग करना पसंद, खेलना पसंद रहता है और डांस करना पसंद होता है, सिंगिंग पसंद होती है, है ना। तो जो भी पसंद हो वो यहाँ पे आप करवा दीजिए, ठीक है। ये आप पहले फिल करवा लीजिए बच्चों को, या फिर आप नोटबुक एक तैयार करवा लीजिए रफ कॉपी में। उसके बाद उसको जो है रीडिंग करवाइए, रीडिंग करवाइए या फिर आप खेल खेल में ही उसको पढ़ाइए। वो ये सेंटेंसेस तो आप ऐसे भी बच्चे को खेलते कूदते भी पढ़ाएंगे तो भी उसको समझ में आएगा और वो जो है समझ जाएगा introduction अपना देना। तो ये सारी चीज़ें आप स्कूल, आपका बच्चा जब स्कूल जाए तो उसके पहले भी ये सारी चीज़ें आप उसको सिखा सकती हैं। तो आज के लिए इतना ही, आज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ऑलवेज़ बी हैप्पी।